स्टूडेंट लास्ट क्लास में हमने देखा था कि 1001 extension किस तरह से काम करता है। स्टूडेंट आज की क्लास में हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के extension को एक्सप्लोर करेंगे। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट आज की क्लास में जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो है true bend extension, mirror, isolate, joint push pull tool, round corner, sub division, Fredo six, Fredo scale and और फिर हम Fall ceiling भी देखेंगे। तो चलिए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट यहाँ पर मेरे पास extension है, आप देख रहे हो कि एक extension ये है True Bend है, यहाँ पर मेरे पास एक extension है क्लोथ, यहाँ पर मेरे पास है Isolate. किस तरह से करेंगे, आप यहाँ पर आएंगे तो ये मेरे पास क्वाड फेस टूल है, आप यहाँ पे आएंगे तो मेरे पास Fredo स्केल है, और यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास ये Round corner टूल है। जिस टूल पे मैं काम कर रहा हूँ उसका नाम है, यहाँ पर आप आएंगे और ये मेरे पास है True Bend. आपने इन सबको सिलेक्ट किया, आपने इसे मेक ग्रुप किया, आपने फिर सिलेक्ट करेंगे, आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पर जैसे मैं इसे पुश करूँगा यहाँ पर, तो आपको फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो वैल्यू डालनी है वो 180 वैल्यू डाल दिया, आपने 180 किया, आप एंटर करेंगे। जैसे आपने एंटर किया तो आप देखेंगे कि कुछ इस तरह का अगर आपकी बिल्डिंग की किसी वॉल के अंदर कर्व है तो आप इस तरह का एक डिज़ाइन कर सकते हैं। आपने देखा कितना आसान है, और मैंने जो यूज़ किया है वो कर्व टूल किया है, कर्व बैंड टूल यूज़ किया है। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया कि किस तरह से आप बैंड करेंगे, काफ़ी इजी था। तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे लाइन लेंगे, यहाँ पे मैं 31 इंच ले लेता हूँ, यहाँ पे आप 33 इंच ले लेते हैं, यहाँ पे आप 31 इंच ले लेते हैं, और आपने इसे यहाँ पर क्रिएट कर दिया। तो मेरे पास क्या है, यहाँ पर एक सोफे का एक बेस आ गया, सिंगल सीट बना के बता रहा हूँ मैं आपको। यहाँ पे आप पर्सपेक्टिव में आकर आप देख सकते हैं। आ, मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर आऊँगा और मैं एक्सट्रूड कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे 3 इंच अभी एक्सट्रूड कर देता हूँ। मैं एक सोफ़ा चेयर बना रहा हूँ। आपने यहाँ सेलेक्ट किया इसे और आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे ऑफसेट लेते हैं। तो मैं यहाँ पर मुझे ऑफसेट चाहिए, मैं यहाँ पर 3 इंच का ऑफसेट ले लेता हूँ। यहाँ पर मुझे 3 इंच का मैंने ऑफसेट ले लिया। आप यहाँ पे लाइन से मैं इसे यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा, फिर मैं इसे लाइन से यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ।
यहाँ से जो इसकी हाइट है मैं अभी 12 इंच ले लेता हूँ। यहाँ पर ये 12 इंच मैंने ले लिया, क्योंकि यहाँ पे एक गद्दी भी दूँगा तो जब यहाँ पे इसकी गद्दी आएगी तो वो 6 इंच की होगी और 7 इंच मैंने इसको ऊपर की तरफ रख दिया यहाँ पर। आ, मुझे क्या करना है, आप क्या करेंगे यहाँ पे मुझे ये लाइन नहीं चाहिए, आप यहाँ से इसको इरेज कर देते हैं। यहाँ पे मैंने इसको इरेज कर दिया। आप क्या करेंगे, आप यहाँ लाइन टूल लेंगे और यहाँ से आप इसे ऐसे कनेक्ट करेंगे, आप यहाँ से इसे यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, आप यहाँ से इधर कनेक्ट करेंगे और फिर आप यहाँ से यहाँ कनेक्ट करेंगे। आपने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। मुझे क्या चाहिए कि मुझे यहाँ पे एज चाहिए, यहाँ इसके बीच में एक एज चाहिए और इनके बीच में भी एक एज चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, आप यहाँ पे आएँगे, मेरे पास यहाँ पर एक एक्सटेंशन है जिसका नाम है क्वाड फेस टूल। तो हम क्वाड फेस टूल के मैं कुछ टूल्स अभी बताऊंगा जो मुझे इस एक्सरसाइज में ये सोफ़ा बनाते वक्त मुझे चाहिए होंगे। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे कोई भी एज को सिलेक्ट करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे लूप में वो एज कनेक्ट हो जाए, तो मेरे पास यहाँ पे इंसर्ट लूप करके आता है। जैसे आप इंसर्ट लूप पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे पास ये एक लाइन आ गया है। आपने यहाँ लाइन पे क्लिक किया, फिर आपने यहाँ कनेक्ट किया तो आप देखेंगे कि मेरे पास यहाँ पर भी एक लाइन आ गया है। फिर आपने यहाँ पे क्लिक किया, फिर आपने इंसर्ट पे किया तो आप देखेंगे इस तरह से मेरे पास यहाँ पर ये लाइन क्रिएट हो गए हैं। आप देख रहे हैं बहुत इजी है। मैं एक एग्जांपल में आपको दो तीन एक्सटेंशन यूज करके बता रहा हूँ। यहाँ पे मैंने True Bend को यूज किया था, हम ऑफ कर देते हैं। आप यहाँ पर आएंगे और मेरे पास यहाँ पर आएगा सब डिवीजन। जैसे आप Sub-D पे आएंगे, ये क्या करता है, ये आपके ऑब्जेक्ट को स्मूथ कर देता है। जैसे आपने इधर देखा तो देख रहे हो, ये आपको ये यहाँ पे इसने इसे स्मूथ कर दिया। देखिए कुछ इस तरह का रिजल्ट आ रहा है। आप इसे अभी ऑफ कर देते हैं। ऑफ कहाँ से करेंगे, इसी वाइट टॉगल पे आपने क्लिक किया तो आप इसे ऑफ कर सकते हैं। आप टॉप व्यू में आएंगे यहाँ पर और यहाँ पे आपने कैमरे में पैरेलल प्रोजेक्शन लिया। अब मैं इसे थोड़ा पीछे की तरफ इस तरह गोल करना चाहता हूँ तो आप यहाँ से इसे गोल कर सकते हैं। आपने यहाँ से इसे सिलेक्ट किया, मैं इसे भी इस तरह से थोड़ा सा राउंड करना चाहता हूँ तो आप राउंड कर सकते हैं। आपने यहाँ से सिलेक्ट किया, आप यहाँ से ये एज को सिलेक्ट करेंगे, ये एज आपने सिलेक्ट किए और आप यहाँ पे कर्व पे आते हैं और मैं कर्व को कुछ इस तरह से मैं अगर आप देखेंगे ये यहाँ से ये राउंड हो जाएगा। तो जब आप इसे ऐसे सेलेक्ट करेंगे, आप मेक ग्रुप करते हैं और आप इसे कैमरे में पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो ये कुछ इस तरह का शेप है। और मैं इसे सब डिवीज़न दूंगा, सेलेक्ट करने के बाद आप सब डिवीज़न है तो ये आपको कुछ इस तरह का चेयर दिखाई देगा। जो आप देख रहे हैं बहुत स्मूथ कॉर्नर आ रहे हैं। मैं चाहता हूं कि यहाँ से थोड़ा सा हार्ड शेप होना चाहिए। उसका फंडा क्या है, आप क्या करेंगे, आप ये एज को आपने सेलेक्ट किया, आप यहाँ पे लूप पे करेंगे तो आप देखेंगे कि ये कनेक्ट आ गया। आप इस एज को मूव कर सकते हैं, मैं ऊपर कर देता हूँ यहाँ पर। आपने देखा कि मैंने ऊपर कर दिया। फिर यहाँ पे आप क्या करेंगे, आपने इसको सेलेक्ट किया, आपने इसे फिर लूप किया और आप इसे यहाँ से नीचे ला सकते हैं। और अब मैं अगर इसको मैच स्मूथ देता हूँ तो आप देखेंगे कि ये ऊपर के जो कॉर्नर हैं वो हार्ड हो जाते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप इसे सेलेक्ट करेंगे, आपने देखा कि ये चीज़ आपका हार्ड हो गया है। यहाँ पर इजी है काफ़ी, देख रहे हैं आप यहाँ पे काफ़ी इजी था ये बनाना। आ, मुझे चाहता हूँ कि मैं थोड़ा सा इसकी हाइट को और इंक्रीज़ करूँ। आप चाहते हैं कि यहाँ पे आप और इंक्रीज़ करें तो आप यहाँ पे और इंक्रीज़ कर सकते हैं। आ, यहाँ पे मुझे इसकी सीट बनानी है। आप क्या करेंगे, मैंने यहाँ से लेकर एक रेक्टेंगल बना लिया मैंने, ये मेरा एक रेक्टेंगल बन गया। आ, यहाँ पर मेरे पास ये एक, इसको एक्सट्रूड कर देता हूँ। मुझे यहाँ पर फॉर एग्जांपल फाइव इंच ले लेते हैं। आप यहाँ पर आएंगे, मुझे यहाँ पर ये मैं लूप कर देता हूँ, एक लूप यहाँ पर आ जाएगा। आपने क्लिक किया, एक लूप यहाँ पर आ गया। आ, यहाँ पर आप आएंगे, आपने एक बार क्लिक किया, एक लूप आ गया। आपने दो बार क्लिक किया तो आप देखेंगे कुछ इस तरह से लूप आता है। तो आपको दो बार क्लिक नहीं करना है, आपको फिर यहाँ पे आएंगे, एक लूप ऊपर की तरफ आ गया, आप इसे मूव कर सकते हैं। फिर आप यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे, आपने फिर लूप किया और आप इसे नीचे की तरफ ड्रैग कर देंगे। आप क्या करेंगे, मुझे इसे इसके अंदर यहाँ पर फिट करना है तो आप क्या करेंगे, आपने सेलेक्ट किया, आ, ये मेरा कहाँ आना चाहिए, ये मेरा जो पॉइंट है वो इस पॉइंट पे आना चाहिए, एग्जैक्टली यहीं आ गया। आप फिर इसे सेलेक्ट करेंगे, आपने इसे सेलेक्ट किया, मेरा ये पॉइंट कहाँ आना चाहिए, ये मेरा पॉइंट जो है नीचे का ये वाला पॉइंट है वो मेरा इस पॉइंट पे आना चाहिए। फिर आप इधर आते हैं, मेरा जो ये पॉइंट है वो कहाँ आना चाहिए, आपने इसे सेलेक्ट किया, ये पॉइंट मेरा आना चाहिए, आपने इसे सेलेक्ट किया, जो ये पॉइंट है आपका ये मैं मूव करके इस पॉइंट को मेरा ये यहाँ पर आना चाहिए।
आपने फिर इसे सेलेक्ट किया, ये पॉइंट है आपका, जो बॉटम का पॉइंट है वो कहाँ आना चाहिए, वो यहाँ आना चाहिए। फिर आप यहाँ पर आए, आपने इसे सेलेक्ट किया, जो मेरा ये पॉइंट है वो कहाँ आना चाहिए, वो मेरा पॉइंट यहाँ आना चाहिए। और फिर जो ये मेरा ये पॉइंट है, आप इसे, आप हर एक पॉइंट को यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं इसको प्लेस कर रहा हूँ, इजी है। और यहाँ पे आप क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर आप इसको सिलेक्ट करते हैं, मैं इसे यहाँ पे लूप करूँगा तो एक पॉइंट मेरा यहाँ पर आना चाहिए। फिर मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ, फिर आप यहाँ लूप करेंगे, आप इस पॉइंट को मूव करके इस कॉर्नर पे लेके आएंगे। आप यहाँ पे इसे लूप करेंगे और यहाँ पे मेरे पास एक ज्योमेट्री आ गई। आप यहाँ से इसे लूप करेंगे, आपके पास एक ज्योमेट्री यहाँ पर आ जाएगी। आपने सेलेक्ट करेंगे, आपने लूप किया, आपके पास एक ज्योमेट्री यहाँ पर आ गई। आपने लूप करके यहाँ पे एक ज्योमेट्री आ गई। मैं इसे जब मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ, इसे ट्रिपल क्लिक करके मेक ग्रुप करेंगे और आप इसे इस तरह का स्मूथ देंगे तो ये कुछ इस तरह का आपके पास, ये आपके पास आएगा। मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। आप इसे सेलेक्ट करके और मैं क्या चाहता हूँ कि मैं इसे यहाँ पे फिट करना चाहता हूँ, तो आप देखेंगे कि मेरे पास यहाँ पर ये इसका सीट आ गया। यहाँ पर आप आएंगे, मैं इसे मैश स्मूथ दूंगा तो मेरे पास यहाँ पर ये कुछ इस तरह का सोफ़ा आ जाएगा। मुझे इसके नीचे यहाँ पर, अ, चार लेग क्रिएट करने हैं। कैसे लेग क्रिएट करेंगे हम, सिलेक्ट कर लेते हैं। आ, मुझे यहाँ पर लेग बनाने हैं, आप एक सर्कल ले सकते हैं। यहाँ पर मुझे एक्सट्रूड करना है, मैं यहाँ पे एक्सट्रूड कर सकता हूँ। तो फॉर एग्जांपल मैं इसको सिक्स इंच रखता हूँ। यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे और मैं इसको यहाँ पे इस तरह से मैं इसे यहाँ पे एक छोटा कर सकता हूँ। आप ट्रिपल क्लिक करके मेक ग्रुप करेंगे। अब मुझे यहाँ पे इसको कॉपी करना है और mirror भी होना चाहिए। आप क्या कर सकते हैं, इसे यहाँ से आप कॉपी करेंगे और मेरे पास आप राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे मेरे पास आता है, मेरे पास आता है फ्लिप अलोंग और ये कहता है कि किस एक्सिस की तरफ करना है। मैंने बोला रेड, आपने रेड किया यहाँ पर, तो आपने देखा कि यहाँ पर ये रोटेट हो गया। आप यहाँ पर आएंगे, आप इसे कॉपी कर देते हैं।
ये इस तरह के ये लेग आपके तैयार हो जाएंगे। आपने सेलेक्ट किया और उसमें आपने सब डिवीजन डाला, आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आपका ये सोफ़ा तैयार हो जाएगा। तो आपने देखा कि काफ़ी इजी है यहाँ पर सोफ़ा बनाना। आप कलर डाल सकते हैं, यहाँ पे कोई टेक्सचर डालना चाहते हैं तो मैं टेक्सचर डाल सकता हूँ। आप वुड का टेक्सचर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लेग्स के अंदर ये वुड डाल सकते हैं यहाँ पर। और नेक्स्ट जो है मेरे पास है वो Round corner है। यहाँ पर मेरे पास एक ये सीट बना हुआ है, मुझे इसको राउंड करना है। आप राउंड कैसे करेंगे, आपने इसे सिलेक्ट किया, मेरे पास आता है Round corner, आपने क्लिक किया, यहाँ पे पूछते हैं कि ऑफसेट कितना देना है। तो फॉर एग्जांपल अगर मुझे इसे इतना कर्व करना है, तीन इंच का मैंने दिया हुआ है यहाँ पर। आप दोनों को एक साथ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने इसे भी सिलेक्ट किया, आपने यहाँ से भी सिलेक्ट किया और आपने यहाँ पे ऑफसेट किया, आपने तीन इंच किया। आप यहाँ बाहर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये कुछ इस तरह से गोल हो जाएगा। आपने देखा ये काफ़ी इजी था। फॉर एग्जाम्पल आपने ये कॉर्नर को सिलेक्ट किया, आपने ये दोनों कॉर्नर को सिलेक्ट किया, आप इनको यहाँ पे सिलेक्ट किया, यहाँ पे मैं सिक्स इंच दे देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको सेगमेंट यहाँ पे ओके कर देते हैं और जो सेगमेंट है यहाँ पे मैं सेगमेंट को ट्वेल्व कर देता हूँ। आपने ओके किया, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखेंगे यहाँ से भी ये राउंड हो जाएगा। अगर आपको यहाँ से भी राउंड चाहिए, आप चाहते हैं कि बाहर से भी राउंड होना चाहिए, आपने इसे सिलेक्ट किया, आपने यहाँ से सिलेक्ट किया, आप सिक्स इंच ना करके आप चाहते हैं कि थ्री इंच होना चाहिए, तो ये कुछ इस तरह का आपका ये शेप आ जाएगा। आप देख रहे हैं। आप चाहते हैं कि अगर यहाँ से भी राउंड हो तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप क्लिक करेंगे तो देख रहे हैं कि ये यहाँ से भी ऐसे राउंड हो जाएगा। तो मुझे इतना राउंड नहीं चाहिए, मुझे फॉर एग्जांपल वन इंच ही चाहिए। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप एज को सिलेक्ट करके भी क्लिक कर सकते हैं। आप देख रहे हो कि जैसे जैसे मैं एज को, लेकिन जब आप इधर एज को क्लिक करते हो तो यहाँ पे वो स्मूथनेस चला जाता है। तो आपने यहाँ पे एक साथ सिलेक्ट किया और फिर आप इधर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये स्मूथ आएगा। लेकिन आपको इसे कंटिन्यू सिलेक्ट करके रखना है। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कंटिन्यू सिलेक्ट कर रहा हूँ इसे, और आप देखेंगे कि ये पूरा यहाँ पे सिलेक्ट हो गया। आपने इधर क्लिक करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे ये पूरा राउंड इस तरह से गोल आ जाएगा। तो आपने देखा कि क्लिक कर देंगे बाहर तो ये कुछ इस तरह का, ये जो लाइंस है आप इनको रिमूव कर सकते हैं। और ये जो आप Round corner देख रहे हैं इसके अंदर और भी ऑप्शंस होते हैं।
मेरे पास यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आता है Round corner, sharp corner. आप क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल आपने इसे सेलेक्ट किया, आप यहाँ पर आए और यहाँ पर आपको बता रहे हैं कि सेगमेंट कितने चाहिए और ऑफसेट कितना चाहिए। मैंने सेगमेंट कर लेता हूँ फोर, आपने ओके किया। आप बाहर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये आपका कुछ इस तरह का स्मूथ आपका ये आपका ऑब्जेक्ट आपको क्रिएट करके देगा। इजी है। आप फाइनल हो गया आपका तो आप इसको यहाँ पे रख सकते हैं। आप इसकी एजेस देखना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, व्यू में जाएंगे और हिडन ज्योमेट्री को अगर आप ऑन कर देते हैं तो आपको कुछ इस तरह का ये ज्योमेट्री दिखाएगा। आपने इसे क्लिक किया, सेलेक्ट किया। नेक्स्ट है मेरे पास यहाँ पे बेवल ऑफसेट आपको कितना देना है, मुझे अभी दो इंच देना है, आपने क्लिक किया तो आपको ये कुछ इस तरह का बेवल टाइप का ये आपको देगा। तो अगर आपको इस तरह की इसकी ये गद्दी बनानी है, सीट बनानी है तो आप क्रिएट कर सकते हैं। और काफ़ी इजी इजी एग्जाम्पल थे, आप क्या-क्या बना सकते हैं आपने देखा, और वो आपके बेसिक टूल से किस तरह अलग है वो भी आपको समझ आ रहा होगा। ओके, Isolate करने के लिए आपके जितने भी आपने ऑब्जेक्ट बनाए हैं वो सभी मेक ग्रुप होने चाहिए। आपने इसे सेलेक्ट किया और आप चाहते हैं कि मैं इसी ऑब्जेक्ट पे काम करना चाहता हूं, तो आप यहाँ पे Isolate सेलेक्ट एंटिटीज पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि सिर्फ सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट आपका व्यू पोर्ट में है और अदर ऑब्जेक्ट आपके हाइड हो गए हैं। यहाँ पे क्या करेगा कि अगर आपको, आपको वापस लेके आना है तो आपको यहाँ पे शो ऑल पे क्लिक करोगे तो आपके सभी ऑब्जेक्ट आ जाएंगे। आप चाहते हैं कि सिर्फ इसी ऑब्जेक्ट पे हाइड होना चाहिए तो यहाँ पे आपका सिर्फ यही ऑब्जेक्ट यहाँ पे हाइड हो जाएगा, बाकी आपके रहेंगे। आ, यहाँ पे आपको फिर शो करना चाहते हैं आप शो कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि ये फ्रीज हो जाए, आपने सेलेक्ट किया यहाँ पे तो ये आप देखेंगे ये फ्रीज हो गया। मैं इसको यहाँ से ओपन कर सकता हूँ, यहाँ से आपका ये शो ऑल हो जाएगा। ये जो दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ये आपके लेयर को आपको आ, आप Isolate करना चाहते हैं तो ये लेयर्स के ऑप्शन है। तो मेरे पास जो नेक्स्ट है वो है यहाँ पर क्वाड फेस टूल। यहाँ पे अभी हमने क्वाड फेस टूल का हमने एक इंट्रो दिया था कि ये एक ही टूल मैंने अभी आपको बताया कि किस तरह से काम करता है। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर एक प्लेन है, यहाँ पर ये मैंने प्लेन लिया और मैं चाहता हूँ कि मैं इस प्लेन की ज्योमेट्री, मैं इसके सब डिविजन्स बढ़ाना चाहता हूँ, मैं इसे और स्मूथ करना चाहता हूँ, मैं इसके अंदर लाइंस क्रिएट करना चाहता हूँ। आप जब इधर इंसर्ट लूप टूल पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे एक इंसर्ट लूप टूल आ गया। यहाँ पर क्या है, रिमूव लूप, तो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। आपने क्लिक किया, आपने एज को सिलेक्ट करेंगे, आप इंसर्ट लूप पे क्लिक करेंगे, फिर सेकंड क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि दोनों तरफ आ गया। फिर आपने क्रिएट किया तो यहाँ पर आ जाएगा। आप जैसे जैसे क्लिक करते जाएंगे ज्योमेट्री इंक्रीज होती जाएगी। यहाँ पर आपने देखा लाइन से इंक्रीज होती जा रही है। यहाँ पर यहाँ पर आपने देखा कि लाइंस क्रिएट कैसे होती हैं, यहाँ पे आपने देखा कि रिमूव कैसे होती हैं। यहाँ पर आपने एक लाइन को यहाँ पे सिलेक्ट किया और आप चाहते हैं कि मैं यहाँ पे मेरे पास टूल आता है कि सिलेक्ट रिंग, आपने रिंग पे क्लिक किया तो आपने देखा कि ये सारी लाइंस को सिलेक्ट कर लेता है। आपने यहाँ ये लाइंस को सिलेक्ट किया, आपने बोला लूप, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये, ये इस लाइन को सिलेक्ट कर लेगा। यहाँ पर आपने एक लाइन को यहाँ पे सिलेक्ट किया, आप यहाँ पे सिलेक्ट रिंग करते हैं तो आप देखते हैं कि सारा सिलेक्ट कर लेता है। आपने यहाँ सिलेक्ट किया, आप यहाँ पे ग्रो रिंग करेंगे तो ये धीरे धीरे करके आपको ये क्लिक बाय क्लिक ये सिलेक्ट करेगा। आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया, फिर ये लूप को भी जितने आप क्लिक करेंगे वो आपका उस तरह से वो इंक्रीज करता जाएगा। और यहाँ से ये आपने कुछ सिलेक्ट किया हुआ है तो मैं इसको यहाँ से कम करता जा सकता हूँ। आप यहाँ से और यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे मैंने इधर क्लिक किया तो यहाँ से ये बढ़ रहा है, मैं श्रिंक करूँगा तो ये कम होता जाएगा। आपने देखा कि ये कम हो गया। बिल्कुल उसी तरह रिंग को आप श्रिंक कर सकते हैं और यहाँ पे लूप आ जाएगा। आपने सेलेक्ट करते हैं इसे, यहाँ पे मेरे पास आता है ग्रो सिलेक्शन। जैसे ही मैंने सिलेक्ट किया और जैसे ही मैं ग्रो सेलेक्ट कर रहा हूँ तो ये फेस को आप देख रहे हैं कि सिलेक्ट करता जा रहा है और ये टूल है ये श्रिंक करता जाएगा, ये माइनस में सिलेक्शन देता जाएगा। तो ये टूल हमें समझ आया क्या काम करते हैं, हमें लूप समझ आया, हमें रिंग समझ आया। मैंने यहाँ पे एक फेस को सिलेक्ट किया, आप यहाँ पे आते हैं, मैं इसको ट्रेंगुलेट करना चाहता हूँ तो आप देखेंगे ये बीच में एक लाइन आ गया कि जब मैं इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ तो ये फेस सिलेक्ट हो रहा है और यहाँ पे ये फेस सिलेक्ट हो रहा है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ये रिमूव ट्रायंगुलर कर दे, तो जैसे मैं रिमूव करूँगा तो यहाँ पे ये सिंपल हो जाएगा। तो ये टूल क्या काम कर रहा है कि ये आपके ये रेक्टेंगल को ट्रायंगुलर बना रहा है और यहाँ पे ये इसे फिर रेक्टेंगुलर में क्रिएट कर देता है। तो ये इनका यहाँ पे ये काम है। आपने देखा कि मेरे पास यहाँ पर एक ट्रायंगल बना हुआ है और इसमें इस ट्रायंगल को रेक्टेंगल में क्रिएट करना चाहता हूँ। आपने यहाँ से सिलेक्ट किया, मेरे पास ये टूल है बिल्ड कॉर्नर, आपने क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये कॉर्नर को यहाँ पे ये बिल्ड कर देगा, ऐसे राउंड कर देगा। नेक्स्ट टूल है मेरे पास, वो है यहाँ पे बिल्ड एंड्स। बिल्ड एंड्स देखते हैं कैसे काम करता है। आ, मेरे पास कुछ यहाँ पे इस तरह की ज्योमेट्री है और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे बिल्ड एंड्स तो आपने देखा कि ये यहाँ पे भी एक रेक्टेंगल आ गया, यहाँ पे भी एक रेक्टेंगल आ गया और यहाँ पे भी एक रेक्टेंगल। कहने का मतलब ये है कि क्वाड के अंदर रेक्टेंगल नहीं हो सकता। आपने हर जगह पे इस तरह के रेक्टेंगल रेक्टेंगल होने चाहिए, क्वाड्स होने चाहिए, तभी आपकी ज्योमेट्री स्मूथ होगी।
यहाँ पर आप देखेंगे कि मेरे पास है कन्वर्ट टू वायर फ्रेम। जब आप इधर वायर फ्रेम पे कर लेते हैं तो आपको ये पूरा वायर फ्रेम दिखाएगा। यहाँ पर ये रेड रेड कलर के वर्टेक्स भी दिखाएगा। यहाँ पर आप नेक्स्ट आते हैं कि मेरे पास अगर सैंड बॉक्स से मैंने कुछ ऑब्जेक्ट बनाया है और मैं उसको क्वार्ट्स में चेंज करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पे उसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये नहीं चाहिए, आप क्लिक कर देंगे यहाँ सिलेक्शन पे तो ये हट जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आता है मेरे पास कन्वर्ट टू सैंड बॉक्स। अगर आपने सैंड बॉक्स से कुछ बनाया है और आप उसको क्वाड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है मेरे पास, अगर आप ब्लेंडर से कोई ऑब्जेक्ट लेके आ रहे हैं और उसे क्वाड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप उसे भी क्वाड में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है मेरे पास कि यहाँ पे अगर आप कोई चीज़ को UVW mapping देना चाहते हैं तो आप उसे UVW mapping कैसे देंगे। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये ऑब्जेक्ट हैं और मैं इनमें कोई टेक्सचर डालना चाहता हूँ। मेरे पास यहाँ पे एक कारपेट यहाँ पर आता हूँ और मैंने यहाँ पे ये टेक्सचर डाल दिया। देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर जो टेक्सचर है वो काफ़ी, देख रहे हैं यहाँ पर काफ़ी स्मूथ टेक्सचर आ रहा है। यहाँ पर आपने यहाँ पे कॉपी किया, यहाँ पे भी ज्योमेट्री स्मूथ है। जहाँ पे स्मूथ ज्योमेट्री होती है वहाँ पे काफ़ी स्मूथ आता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर देता हूँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी मेरे पास जो है वो स्मूथ आ रहा है। आ, मैं यहाँ पे मैं कोई ऑब्जेक्ट बनाता हूँ क्वाड फेस से। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक पॉलीगॉन लिया और इस पॉलीगॉन से मैंने ये एक्सट्रूड किया और यहाँ से आप कंट्रोल प्रेस करके एक्सट्रूड करेंगे तो ये कुछ इस तरह का एक्सट्रूड हो जाएगा। आपने इसे सिलेक्ट किया और यहाँ से मैं इसे कंट्रोल प्रेस करके अगर मैं कुछ इस तरह से करूँगा तो ये ऐसा हो जाएगा। फिर आप आएंगे, फिर आपने यहाँ से एक्सट्रूड किया, फिर आपने इसको सिलेक्ट किया, फिर आप यहाँ पे रेक्टेंगल पे आए, फिर आप कंट्रोल प्रेस करेंगे, आप इसे अंदर की तरफ कर सकते हैं और फिर आप इसे एक्सट्रूड कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एक इस तरह का शेप बना रहा हूँ और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मैं कोई टेक्सचर डाल दूँ। फॉर एग्जांपल मैंने सबको सिलेक्ट करके मैंने ये टेक्सचर डाल दिया। आपने देखा कि यहाँ पर ये टेक्सचर डल गया। मेरे पास यहाँ पे आते हैं यूवीज कैसे काम करते हैं, आप क्लिक करेंगे, आपने यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर आपने यहाँ क्लिक किया और फिर आप ऊपर की तरफ क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो टेक्सचर है वो UVW में यहाँ पे ये, ये सेट हो गया। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आपका यहाँ पर सेट हो गया। आ, आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे मेरे पास यहाँ पर ये पॉइंट आता है, इस पॉइंट से आप इसे मूव कर सकते हैं। ये जो पॉइंट है मैं इस पॉइंट से इसको इस तरह से स्ट्रेच कर सकता हूँ। काफ़ी इजी था। आपने देखा कि यूवीज कैसे काम करते हैं यहाँ पे।
मेरे पास जो नेक्स्ट टूल है, फॉर एग्जांपल आप क्लोथ बनाना चाहते हैं, यहाँ पे क्लोथ बनाना चाहते हैं, क्लोथ कैसे बनाएंगे? मेरे पास एक यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये टेबल है, मैंने इसको एक्सक्लूड कर दिया और आपने इसको मेक ग्रुप कर दिया। मैं इसको थोड़ा सा इधर मूव कर देते हैं। यहाँ पर मैंने एक रेक्टेंगल लिया, ये मेरी शीट है जो टेबल के ऊपर शीट आएगी। मैं यहाँ से टेबल के ऊपर ये शीट ले लेते हैं। आप क्या करते हैं, आपने ये मेक ग्रुप किया हुआ है, आपने इसे सेलेक्ट किया, आपने इसे मेक ग्रुप कर दिया, आपने इसे ऊपर की तरफ मूव किया। जो ये क्लोथ वर्क, ये जो हमारे पास नई एक्सटेंशन है वो सिमुलेशन है एक तरह का कि आप क्लोथ को किस तरह से एनिमेट करेंगे, क्लोथ को किस तरह से करेंगे। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये शीट है और ये मेरा टेबल है। आप क्या करेंगे, आप सेलेक्ट करेंगे, आपने राइट क्लिक किया, आप यहाँ पे क्लोथ वर्क्स पे आते हैं और ये मेरे को, मुझे इसे क्लोथ बनाना है, आप इसे मेक क्लोथ कहेंगे, तो मैंने इसे मेक क्लोथ कर दिया। राइट क्लिक करेंगे, फिर मैं यहाँ पर आता हूँ, ये मेरा जब क्लोथ करने के बाद यहाँ वन क्लोथ आएगा। मुझे इसकी ज्योमेट्री को बढ़ाना है, तो कैसे बढ़ाएंगे, आपने सेलेक्ट किया, आप यहाँ पर आएंगे क्लोथ पे और मेरे पास आता है अप्लाई क्वाड्रेंटल। यहाँ पे मैं ग्रिड को अप्लाई कर दूंगा, सेकंड ऑप्शन आपने अप्लाई किया। ये पूछता है कि कितने आपको एजिस चाहिए। फॉर एग्जांपल मैंने डाल दिए हंड्रेड, आपने ओके कर दिया। तो जैसे ओके किया तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आपकी ज्योमेट्री बढ़ गई है। यहाँ पे देख रहे हैं ज्योमेट्री बढ़ गई। आपने ये ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, नीचे वाले को, आप फिर क्लोथ वर्क पे आते हैं और मैं करूंगा मेक कोलाइडर। ये कोलाइडर होना चाहिए, इससे कोलाइड होना चाहिए। आप यहाँ पे प्ले करेंगे तो ये क्या कह रहे हैं कि आप एक बार सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर ये आपको ये, यहाँ पे आपने इसे क्लिक किया तो आप देख रहे हैं कि आपका जो ऑब्जेक्ट है, जो आपका प्लेन है, वो नीचे की तरफ गिर रहा है, वो आपके जो टेबल है वो टेबल के ऊपर वो अप्लाई होगा। थोड़ा सा स्लो प्रोसेस रहता है ये। ऑब्जेक्ट है वो नीचे गिर रहा है लेकिन इतना स्मूथ नहीं है। आप वापस जाएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर जो मैंने ज्योमेट्री दिया वो मैंने 200 दिया, तो ये कुछ इस तरह का ये ज्योमेट्री आ रहा है। आ, मुझे इसमें, मैं इसे कंट्रोल जेड कर देता हूँ। आप यहाँ पर आएंगे और फिर आप राइट क्लिक करते हैं, क्लोथ वर्क पे आएंगे। यहाँ पर आपने इसे सेलेक्ट किया, मैंने इसे यहाँ पे मेक क्लोथ किया, फिर आप राइट क्लिक करेंगे, आप क्लोथ वर्क पे आएंगे। वन क्लोथ के बाद मुझे यहाँ पे ज्योमेट्री बढ़ानी है। अब मैं हंड्रेड ना करके मैं इसको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड कर देता हूँ। आपने जैसे ही ट्वेंटी फाइव हंड्रेड किया तो कुछ इस तरह का ये स्मूथ ज्योमेट्री आ गई। आप प्ले करेंगे जैसे आप प्ले करेंगे तो ये नीचे की तरफ ड्रैग होगा। मैंने आपको बताया थोड़ा सा स्लो प्रोसेस रहेगा। जैसे जैसे आप ज्योमेट्री बढ़ाते जाएंगे जो आपका क्लोथ है वो स्मूथ होता जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ इस तरह का एक टेबल का आप क्लोथ बना सकते हैं। यहाँ पर आपने देखा कि ये टेबल क्लोथ में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पर काफ़ी इजी था ये क्लोथ बनाना। मेरे पास जो नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है Fredo स्केल। यहाँ पे आप देख रहे हैं Fredo स्केल है। आ, देखते हैं कि ये जो एक्सटेंशन है जो मेरे पास ला टूल सेट में स्केल टूल है, इन दोनों में देखते हैं कि क्या अंतर है। आपने स्केल पे क्लिक किया, आपने यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आप सेंटर पे, और जैसे ही मैं इसको स्ट्रेच कर रहा हूँ, यहाँ से स्केल करता हूँ, तो आप देखते हैं कि जो ये बीच के रेक्टेंगल हैं और जो हैंडल है, ये दोनों की शेप चेंज हो गई है, शेप ख़राब हो गई है। तो इसका क्या सोल्यूशन है? अगर मैं कंट्रोल प्रेस करके अगर मैं इसको स्ट्रेच करता था तो ये देखते दोनों साइड से ये स्ट्रेच हो रहा है और यहाँ पे भी शेप ख़राब हो रही है। तो मेरे पास यहाँ पे है Fredo स्केल टूल। आप क्या करेंगे, यहाँ पे बॉक्स स्ट्रेचिंग पे आप जब आप क्लिक करते हैं यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे बॉक्स स्ट्रेचिंग पे क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे कि मेरे पास यहाँ पे सिलेक्ट करने का एक टूल आ रहा है। यहाँ पे मैं जैसे इसको सिलेक्ट करूँगा यहाँ पे, और आप देखेंगे कि यहाँ पे ये इसे स्ट्रेच कर रहा है। मेरे पास यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा ऑब्जेक्ट को, आप यहाँ पर बॉक्स स्ट्रेचिंग टूल पे आते हैं और आप जब इसे यहाँ से आप स्ट्रेच करेंगे तो देखेंगे कि यह ये यहाँ पे सेंटर से स्ट्रेच हो रहा है। सेंटर से क्यों स्ट्रेच हो रहा है? जब ये आप रेड लाइट का जो इसका ये डॉट लाइन देख रहे हैं, ये ये जहां पर होगा, इसका ये सेक्शन जहां पर होगा, ये वहीं पे ही इसे स्ट्रेच करेगा। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं कि काफ़ी सारे ऑप्शंस आते हैं यहाँ पर। आ, मेरे पास यहाँ पे show hide drive stretch rectangle है। जब मैं इसे यहाँ से हाइड कर सकता हूँ, आप दोबारा क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं जाता हूँ तो यहाँ पे दोबारा आप क्लिक करेंगे तो ये आप फिर सेलेक्ट करेंगे और आप यहाँ पर आएँगे और फिर आप इधर क्लिक करेंगे तो ये आपको विजिबल हो जाएगा, ये यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। आप इसे कौन से एक्सिस पे चाहते हैं, आप इसका एक्सिस चेंज कर सकते हैं। जैसे अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये एक्सिस चेंज हो गया, ग्रीन एक्सिस पे आ रहा है। आप इधर आएंगे, अब आप देखेंगे कि यहाँ पर आ गया। फिर आप सेलेक्ट करते हैं, आप यहाँ स्ट्रेच टूल पे जाएंगे और यहाँ पे ये रेड एक्सिस पे आ गया। देख रहे हैं ये मेरी रेड लाइन है, ये रेड एक्सिस पे आ गया। आप राइट क्लिक करेंगे और फ्रॉम सेंटर करते हैं यहाँ पे, तो जैसे आप फ्रॉम सेंटर करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मेरे पास दो ये डबल हो गए हैं, ये कॉपी हो गए हैं। अगर मैं इनको सेंटर में रखता हूँ और अब इसको स्ट्रेच करता हूँ यहाँ पर, तो अब आप देखेंगे कि जो ये रेक्टेंगल थे, जो रेड कलर के आ, मेरे पास रेक्टेंगल थे, वो जहाँ पे है वो इस जो मेरे डोर के अंदर रेक्टेंगल है ये इनके सेंटर में है। और जब मैं इसको मूव कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि ये यहाँ से मूव हो गए यहाँ पर। ये देख रहे हैं कि ये यहाँ से, ये जो रेक्टेंगल है ये यहाँ से भी मैं और स्ट्रेच करूँगा तो आप देखेंगे कि ये चीज़ यहाँ से रेक्टेंगल चौड़े हो गए हैं। ओके, तो आपने देखा कि यहाँ पर आप इसे इस तरह से स्ट्रेच करके और बिना शेप को ख़राब किए आप किसी भी पॉइंट से उसको स्केल कर सकते हैं। तो काफ़ी पावरफुल टूल है यहाँ पर। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर एक बॉक्स है, यहाँ पर मैं एक बॉक्स क्रिएट कर रहा हूँ। आपने इसे एक्सट्रूड किया, आप इसे मेक ग्रुप करेंगे और यहाँ पे मेरे पास क्या है आप देखेंगे मेरे पास बॉक्स ट्विस्टिंग है। आप देखेंगे कैसे ट्विस्ट करते हैं। वो आपने इस बॉक्स को मेक ग्रुप किया, आपने इसे सिलेक्ट किया, आप बॉक्स ट्विस्टिंग टूल पे गए, आपने यहाँ इसे क्लिक किया, फिर आप इस पॉइंट पे आए और आपने इसे इस तरह से रोटेट कर दिया। आप देख रहे हैं मैं इसे रोटेट कर रहा हूँ। आपने इसे कुछ इस तरह से रोटेट किया, आप देखेंगे ये आपका जो ऑब्जेक्ट है ये रोटेट हो जाएगा यहाँ पे। इस तरह से आप किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ पे ट्विस्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे एक बॉक्स क्रिएट करते हैं, आपने इसे एक्सट्रूड किया, आपने इसे मेक ग्रुप किया। मेक ग्रुप करने के बाद मैं इसे यहाँ से रोटेट करना चाहता हूँ। आप एक पॉइंट सेलेक्ट करेंगे, आप दूसरा पॉइंट सेलेक्ट करके और आप इसे इस तरह से रोटेट कर सकते हैं कि आपको अगर मुझे इस तरह से रोटेट करना है तो आपने देखा कि ऑब्जेक्ट मैंने इस तरह से रोटेट कर दिया। आप किसी भी एक्सिस में जाकर और आप किसी ऑब्जेक्ट को एक पॉइंट से रोटेट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास है रोटेशन फ्री और यहाँ पे है बॉक्स रोटेशन। आपने इसे क्लिक किया, फिर आपने इधर आप इस तरह से इसे फ्री रोटेशन दे सकते हैं। आप यहाँ से भी रोटेशन दे सकते हैं और यहाँ पे भी रोटेशन दे सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है यहाँ पर एक मेरे पास। आ, यहाँ पर आप देख रहे हो ये मैंने विंडो को यहाँ पे रोटेट किया है। अगर आपको इस तरह की रोटेशन विंडो बनानी है तो आप किस तरह बनाएंगे देखते हैं। यहाँ पर मेरे पास ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर ये मेरा एक विंडो है और मैं चाहता हूँ कि मैं इस विंडो को रोटेट करना चाहता हूँ। आप क्या करेंगे, आपने इसे सेलेक्ट किया, आप टॉप व्यू में जाते हैं और आपने कैमरे में पैरेलल प्रोजेक्शन लिया। टॉप व्यू पे आएंगे आप, आप क्या करेंगे, आपने यहाँ पे क्लिक किया, ये कह रहे हैं कि select origin and place shift across, यहाँ पे आपने क्लिक करेंगे, आप इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और फिर आपको कितना रोटेट करना है, फॉर एग्जांपल मुझे 180 रोटेट करना है। आप देखेंगे कि ये आपका जो विंडो है वो ये रोटेट हो गया। यहाँ पर आपने देखा कि मेरा जो विंडो था वो यहाँ पे रोटेट हो गया। काफ़ी इजी था रोटेट करना। मैं इसका एक बार कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर आप आते हैं, आप टॉप व्यू में जाएंगे, आपने सेलेक्ट किया, आप फ्रीडो टूल पे आते हैं, आपने क्लिक किया, आप राइट क्लिक करेंगे, आप पैरामीटर पे आएंगे और आपने इसको 4 कर दिया, ओके करेंगे। आप सेकंड टूल पे आए और यहाँ पे आपने 180 रोटेशन दे दिया। आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पे आपका स्मूथ है यहाँ पे राउंड और यहाँ पे ये लीनियर राउंड है। तो आपने देखा कि ये किस तरह से फ्रीडो टूल आपकी हेल्प कर सकता है मॉडलिंग करने में। काफ़ी इजी है ये एक्सटेंशन। स्टूडेंट, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है Fall ceiling का। और मुझे मेरे यहाँ पे मेरा वन बी एच के है और ये मेरा बेडरूम है, ये किचन है और यहाँ पे मेरा डाइनिंग एरिया है और ये मेरा ड्राइंग रूम है। मुझे यहाँ पे Fall ceiling चाहिए, तो Fall ceiling मुझे कहाँ कहाँ पे चाहिए? आ, मैं एक कॉर्नर में यहाँ पे Fall ceiling लगाना चाहता हूँ। Fall ceiling लगाने का मेन जो पर्पज़ होता है कि हम अपने रूम को lighting से कैसे डेकोरेट कर सकते हैं। सीलिंग को, सीलिंग में आप लाइट लगाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि लाइट्स की जो वायर्स हैं वो सब हिडन रहनी चाहिए, सुंदर दिखाई देना चाहिए, उस पर्पज़ से हम Fall ceiling बनाते हैं। तो मुझे यहाँ पे बेडरूम में Fall ceiling बनाना है, तो आप किस तरह से क्रिएट करेंगे? आ, मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर आप एक रेक्टेंगल ले लेते हैं। मैं यहाँ पे ये रेक्टेंगल से बनाता हूँ और यहाँ पे मैंने ये रेक्टेंगल लिया। मैं इस जगह पे Fall ceiling क्रिएट करना चाहता हूँ। आप क्या करेंगे, यहाँ पे मैं जो Fall ceiling है वो मैं 18 इंच की ले लेता हूँ। यहाँ पे 18 इंच यहाँ पर मैंने 18 इंच का यहाँ पे मैं Fall ceiling ले लेता हूँ यहाँ पर। आ, यहाँ से मुझे आप 18 इंच का भी ले सकते हैं, आप 9 इंच का भी ले सकते हैं यहाँ पर। आ, यहाँ पर मैंने ये 18 इंच का लिया और मुझे यहाँ बीच में से मैं अभी नहीं चाहता, यहाँ से आपने यहाँ से डिलीट कर दिया। आ, ये जो Fall ceiling है मैं यहाँ से इसे एक्सट्रूड कर लेता हूँ यहाँ। तो इसकी डेप्थ है मैं यहाँ पे ढाई इंच दे देता हूँ। मैंने यहाँ पे ढाई इंच यहाँ पे इसका Fall ceiling का यहाँ पे जो थिकनेस है वो आप इसे ट्रिपल क्लिक करेंगे, आप इसे मेक ग्रुप कर सकते हैं। आ, ये छत से आपका यहाँ पे आप देखेंगे अलग अलग हाइट नीचे होती है। आप तीन इंच भी रख सकते हैं, आप दस इंच भी रख सकते हैं, आप आठ इंच भी रख सकते हैं। तो वो आपकी लेंटर कितना है आपका, आप उस पर डिपेंड करता है कि आपकी जो सीलिंग है वो कितने पे आपकी सीलिंग बनी हुई है। तो अभी आप क्या करेंगे, मैं इसे नीचे की तरफ करना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे इसको फॉर एग्जांपल एट इंच कर देता हूँ यहाँ पर। यहाँ पर यहाँ मेरा ये क्रिएट हो गया। आप टॉप व्यू पे आएंगे, आप क्या कर सकते हैं, आपने इसे सेलेक्ट किया, मैं इसे Isolate कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने Isolate है, मैंने इसे Isolate कर लिया। आप टॉप व्यू पे आएंगे, आप कैमरे में जाते हैं, पैरेलल प्रोजेक्शन। मुझे यहाँ पर लाइट्स लगानी है, तो लाइट्स मेरे पास अलग अलग टाइप की लाइट्स होती हैं। यहाँ पे मेरे पास, यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास अलग अलग वोल्ट की लाइट है। तीन वोल्ट की भी लाइट होती है, सिक्स वोल्ट की भी होती है, नाइन की भी है, एटीन की भी है। यहाँ पे अलग अलग वोल्ट की मेरे पास लाइट्स अवेलेबल हैं। मुझे यहाँ पे वो लाइट्स लगानी है, तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे छः वोल्ट की लाइट लगानी है। तो आप क्या करेंगे, मेरे पास यहाँ पे जो लाइट होती है वो उसका जो यहाँ पे डायमीटर होता है वो पाँच इंच का होता है। तो आपने यहाँ क्लिक किया और मैं अगर यहाँ पे पाँच इंच का डायमीटर दे देता हूँ यहाँ पे, तो ये मेरा पाँच इंच का ये डायमीटर। जो लाइट होती है उसका जो डायमीटर होता है अप्रोक्स साढ़े चार से पाँच इंच होता है। तो आपको जो यहाँ पे Fall ceiling में जो कटिंग करनी है वो हाफ इंच कम रखना है यहाँ पे। अगर आप इसको हाफ इंच से एक इंच से हाफ इंच कम रखेंगे तो यहाँ पे आपका उसको आप फिट कर पाएंगे, उसके स्क्रू लगा पाएंगे। तो आप क्या करेंगे, मुझे यहाँ पर जो रेक्टेंगल बनाना है यहाँ पर आपको, अगर आपकी लाइट यहाँ पे पाँच इंच की है तो आप उसे हाफ इंच कम रखेंगे। ये मेरा यहाँ से मेरा सर्कल है और यहाँ पे मुझे 4.5 इंच की यहाँ पे ये लाइट चाहिए। आपने इसे सेलेक्ट किया, आ, मैंने यहाँ पे लाइट बनाई है यहाँ पर। और आप कैमरे में आते हैं, आप यहाँ पे पर्सपेक्टिव में आएंगे। मुझे क्या करना है, यहाँ पर मैंने ये सेंटर में ये क्रिएट की, यहाँ पर आ, इसका सेंटर क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये इसका सेंटर है।
और आप देखेंगे कि एग्जैक्टली सेंटर में बनी है लाइन। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं तीन यहाँ पे लाइट चाहिए मुझे, एक दो तीन और तीन यहाँ पर चाहिए। तो आप क्या करेंगे, मैं इसे यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ। तो फॉर एग्जांपल चार फीट सात इंच पे मैंने इसे कॉपी कर दिया। फिर आप इसे यहाँ से क्लिक करेंगे, आपने फिर इसे कॉपी किया। कितना चाहिए मुझे, चार फीट सात इंच, एग्जैक्टली वहीं पे जाकर कॉपी होगा ये। आप क्या करेंगे, आपने इसे, आपको इधर कॉपी करना है, आपने यहाँ से इसे कॉपी किया और यहाँ पे आप इसे मूव कर सकते हैं। मैं इसे यहाँ पर मूव कर देता हूँ। और फिर आप क्या कर सकते हैं, आप इन तीनों को सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। मैं इन तीनों को सिलेक्ट करता हूँ यहाँ पर, और आप इसे यहाँ से कंट्रोल से आप इसे कॉपी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे कॉपी किया और आप इसे अंदर की तरफ एक्सट्रूड होल कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, आपने यहाँ पे क्लिक किया, आप चाहते हैं कि इसके अंदर यहाँ पे मैं होल करना चाहता हूँ, तो आप यहाँ पे ये होल हो गया यहाँ पर। फिर आपने सेलेक्ट किया, आप ऊपर तक लेके आएंगे और फिर थोड़ा सा साइड में क्लिक करेंगे, ये होल हो जाएगा। आप ऊपर तक लेके आए, फिर साइड में क्लिक करेंगे, होल हो जाएगा। आप ऊपर तक लेके आएंगे, फिर यहाँ इस फेस तक लेके आएंगे और फिर साइड में क्लिक करेंगे, होल हो जाएगा। सेम प्रोसीजर आपको हर जगह फॉलो करना है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे पास ये Fall ceiling यहाँ पर तैयार हो गया। आप ये चाहते हैं कि ये जो आपने Fall ceiling बनाई है वो यहाँ पे भी सेंटर में भी होनी चाहिए, तो आप कॉपी कर सकते हैं। ये आपका Fall ceiling यहाँ पे तैयार हो गया। यहाँ पर आ, आप चाहते हैं कि ये यहाँ पर भी हो, इस फेस पे भी हो, तो आप कॉपी कर सकते हैं। मैं इसे यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ और आप इसे एक्सट्रूड कर देंगे। एक आपका Fall ceiling यहाँ पर हो गया। आप चाहते हैं कि आप इसके सेंटर में होना चाहिए आपका, ये जो आपने रेक्टेंगल लिया ये आपके सेंटर में होना चाहिए। आपने इसको क्लिक किया, ये सेंटर है, ये यहाँ पर आ गया। आप इसे एक्सट्रूड करेंगे तो यहाँ पे ये यहाँ पर आपने फिर इसे सेलेक्ट किया। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैं एज को सिलेक्ट कर रहा हूँ, आप इसे मूव करेंगे, आप इसे कंट्रोल से ऐसे कॉपी कर सकते हैं।
और यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसे यहाँ से कंट्रोल से कॉपी किया, मैं यहाँ पे इसको स्ट्रेट लेके आ रहा हूँ और मुझे इसको, ये जो इसका मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है और मैं इस मिड पॉइंट से इसको अंदर की तरफ करूँगा। मैं आपको बिल्कुल बेसिक तरीके से बता रहा हूँ कि किस तरह से आप इसे बनाएंगे। आप autocad में इसे बनाकर भी आप यहाँ पर लाकर और आप इसे क्रिएट कर सकते हैं। आप इसे कंट्रोल से कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पे मैं ग्रीन डायरेक्शन में आप आ रहे हैं तो देख रहे हैं कि ये यहाँ पर आ गया और मैं इसे यहाँ से एक्सट्रूड कर सकता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसे एक्सट्रूड किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे पास ये लाइट्स के पॉइंट्स आ जाएंगे। आप टॉप व्यू में आएंगे, आप कैमरे में आते हैं और यहाँ पे पैरेलल प्रोजेक्शन में जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये मेरे लाइट्स के लिए यहाँ पे मेरे पास आ गए हैं। यहाँ पर आप ये चाहते हैं कि ये जो Fall ceiling है यहाँ पे अगर मैं इसको अनहाइड कर देता हूँ और मेरे पास जो ये Fall ceiling है, आ, आप यहाँ पे सीन टू में आएंगे और आप देखेंगे कि जो ये आपका Fall ceiling बन गया। ट्रिपल क्लिक करके मैं इसे मेक ग्रुप कर सकता हूँ। तो जब आप मेक ग्रुप करेंगे तो ये कुछ इस तरह से बनेगा। आप चाहते हैं कि यहाँ ऊपर से भी आपकी लाइट्स आनी चाहिए और जो आप ये बना रहे हैं वो तो लाइट्स इसमें आएंगी आएंगी। जो आपने ये Fall ceiling बनाई है उसमें आप यहाँ से भी लाइट आनी चाहिए और एक लाइट अंदर से भी, जिसको कोब लाइट बोलते हैं। आपने सेलेक्ट किया, आप इसे फिर Isolate कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, आप टॉप व्यू में आते हैं, आपने कैमरे में आए और आपने यहाँ पे पैरेलल प्रोजेक्शन किया। आ, यहाँ पे आप एक रेक्टेंगल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल लिया और इस रेक्टेंगल का मैं ऑफसेट दे देता हूँ यहाँ पर। आप इसे अंदर से डिलीट कर सकते हैं और जो ये एक्सट्रूड है यहाँ पे आप कैमरे में जाकर और पर्सपेक्टिव पे आते हैं और यहाँ पर मैं इसे एक्सट्रूड कर देता हूँ। मैंने इसे दो इंच का एक्सट्रूड कर दिया यहाँ पर। मैं इसे यहाँ पे छः इंच तक एक्सट्रूड कर देता हूँ। आप यहाँ पे इसे मेक ग्रुप करेंगे और यहाँ से मैं इसे स्ट्रेच कर सकता हूँ। आप देख रहे हैं यहाँ पर।
ये क्या चीज़ है कि जब आप यहाँ पे नीचे से इसे देखेंगे, अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ और यहाँ पे आप देखेंगे तो जब आप यहाँ से आपको ये सीलिंग दिखाई देगी तो जो आपकी कोब लाइट है वो एक लाइट मटेरियल होता है, हम वो लाइट मटेरियल इधर डाल देंगे और यहाँ से आपको ऐसे लगेगा कि वो कोब लाइट जल रही है। और नीचे हम लाइट्स को यहाँ पे लाइट्स बनाकर हम ये लाइट्स क्रिएट करेंगे। मैं आज आपको बताऊंगा कि लाइट्स कैसे क्रिएट करते हैं। तो मुझे यहाँ पे एक रेक्टेंगल चाहिए, ये वाला। आप इसे यहाँ पे इसमें एक इंच का आप इस तरह से बॉर्डर दे सकते हैं। आपने इसे सेलेक्ट किया और आप इसे अंदर की तरफ एक्सट्रूड करते हैं, थोड़ा सा अंदर की तरफ एक्सट्रूड कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि ये एलईडी लाइट लगी होती है और यहाँ पे ये इसके अंदर का ये प्लास्टिक होता है जो इसका फ्रेम होता है। आप क्या करेंगे, यहाँ पे मैं लाइट में आ, जो लाइट के अंदर मैं लाइट मटेरियल डाल दूंगा तो वो ऐसा लगेगा कि लाइट आ रही है। जब हम ये मटेरियल जो हम मैं डालने की बात कर रहा हूँ, ये आपका मटेरियल texturing का पार्ट है। ओके, तो यहाँ पर मैं अलग-अलग कलर भी डाल सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने बाहर अलग डाल दिया और यहाँ पर मैं ये अलग अंदर कलर डाल देते हैं। यहाँ पर आप इसको ट्रिपल क्लिक करते हैं, आपने मेक ग्रुप किया, यहाँ पर आपने यहाँ सेलेक्ट किया हुआ है, इसे मेक ग्रुप कर लेते हैं। आपने इसे सेलेक्ट किया और आप इसे कहाँ प्लेस कर सकते हैं, जहाँ से मैंने इसे उठाया था यहाँ पर एग्जैक्टली मैंने उसी जगह पे इसे प्लेस कर दिया। आप इसे यहाँ से कॉपी करेंगे और आप देख रहे हैं एग्जैक्टली मैं उसी जगह पे इसे प्लेस करता जा रहा हूँ। फिर आपने यहाँ पे कॉपी किया, आप इसे उसी पॉइंट पे आप इसे प्लेस कर देंगे। देख रहे हैं आपने उसी पॉइंट पे प्लेस कर दिया इसे, बहुत इजी था। फिर आप आते हैं यहाँ पर, आपने यहाँ पे आप फिर कॉपी कर सकते हैं। आप इधर कॉपी करना चाहते हैं, आपने सेलेक्ट किया, आप यहाँ पे आएंगे। आज की क्लास में हमने देखा कि डिफरेंट टाइप के एक्सटेंशन हमारी मॉडलिंग में किस तरह से हेल्प करते हैं। I hope आज की क्लास आपको समझ आई होगी। आज के लिए।